पानी ने मचाई तबाही फ्लर्ड फ्लर्ड एवरिवेर वेलकम गाइज वेलकम टू माई चैनल कविता गोर्ड को गाइज देखिए ये पक्षी बारिश से बशने के लिए कैसे छुपे हुए हैं और मैंने अपना सारा काम में टाके कर ली है मैंने पूजा ये मैं पूजा कर रही हूँ और ये मेरा एक दिन पहले का है ये वीडियो क्योंकि आज है हमारी छुटी क्योंकि चारो तरफ बारिश ही बारिश है flood ही flood है पानी ही पानी है और पानी में मचा दी है बहुत बुरी तरह से ताभाई और सब जगे हो गया off चाए वो court हो चाए वो schools हो चाए वो offices हो तो सब जगे हो गया off और यह मैं बैट के चाए का आनद ले रही हूँ बारिश में और यह मेरा me time देखे बाहर का मैं मज़ा ले रहे हूं बारिश का मज़ा ले रही हूं और बैठ के पी रही हो, अर यह बहुत sigh time होता है मेरा और अब आगी हूं मैं kitchen में आज हम बनाएंगे डोसा इडली डोसा तो आज हमारा है डोसा डे और यह बेटर हमारा तयार तो अब हम बना रहेंगे डोसा तो गाइस बारिश इतनी तेज है कि ओवर वोईस देते हुए भी आवाज क्लियर नहीं आ लिए तो आपको मैनेज करना पड़ेगा जैसे भी मैनेज करें आप तो यह आज मैं बना रहे हूं प्लेन डोसा यह मैंने थोड़ा सा मसाला डाले इसके पर और थोड़े से हार्यधनी डाला और देसी की डाला और यह बनके हो गया तेयार हमारे डोसे अब मैं बना रही हूं इडली जैसा ही बनाऊंगी मैं जैसे इडली ढोगला होता है तो यह मैंने प्लेट लिए इसमें ग्रीस लगाया मतलब ऑई लगाया ग्रीसिंग की और इसके बाद इसका बैटर को मैंने रख दिया इसमें प्लेट में और इसको करेंगे टैप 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 करने के बाद इसको रख देंगे स्टीम के लिए यह टैप टैप किया इसके बाद आब इसको स् करके देखेंगे कि कहीं यह लगके तो नहीं आरा पार्टिकल तो देखें बिग्यू क्लियर है और यह हमारा हो गया तयार तो अब इसके लिए हम तड़का बनाते हैं तेल लिए उसमें सरसो के दाने डाले हरी मिल्चें डाली कड़ी पत्ता डाला और इसको अच्छी तरह से करेंगे अच्छा बैटर के अंदर मैंने नमक डाल दिया था और यह देखें कितना सुंदर लग रहा है उसके पीसिस कट कर लिए मैंने और यह देखिए यह देखिए यह बत इसका टेस्ट इडली का भी आएगा और धोगले का भी आएगा तो यह एक नया इन्वेंशन है यह देखिए बहुती स्पॉंजी स्पॉंजी है बैटर इतना अच्छा बनके तयार हुआ है ना बहुत ही जबर्दस्त लग रहा है और खाने में भी उतना ही टेस्ट ही है बहुत ही टेस्ट ही है तो आज हग हो गया हमारा डोसा डे तो गाइस जैसे देख ही रहे हैं आपक यह देखिए कि हमारे आसपास का बाताबन कैसा हो रहा है फ्लड जैसा हो रहा है सारी सड़के खराब हो गई है लैंन्ड्स्लाइड ओर यह जगे तो उनके सब की वीडियो उन्होंने सेंड किये हैं जिससे कोट्स वगरा बंद हो गई है तो यह देखिए मेरे डौसा और य है कि बारिष तो हो ही रहे है न तो यह दिखे मैं जा रहे हूं अपने कोड के तरफ और रास्ते में देखें कितने बारिश हो रही है सब तरफ तीला-पीला और बारिश पट्री बड़ी इची लगती है बहुंअ मैं अचछी सी लुकी और यह देखिए मतलल लोग जात हो रहे हैं लेकिन यह देखिए कैसे रास्ते में जो रीवर है जो नाले हैं वो कैसे नदी बने वह रही है यह देखिए बूरी हालत हो रही है मतलब लोगों के जो घर थे, जो कच्चे घर थे, वो सब उड़ गए, सब भैगा इसी में, तो ये देखकर के कई बार तो दुख होता है, कि देखो मतलब जो आसपास रहते हैं, रिवर और ये नालों के आसपास, तो उनके जो घर है वो कैसे है, मतलब एकदम ही बरबाई ये कैसे घर खिसक रहे हैं, घर ना इनके भी, तो ये कैसे मतलब बरबाद हो रहे हैं, धिरे दर करके नीचे खिसक रहे हैं, क्योंकि मिट्टी के सकती है, और मिट्टी के खिसकने के साथ सारा का सारा जो उपर बना हुआ होता है, जैसे रोड हो या कुछ भी है, तो ये एकदम मлан फिसल के नीचे पानी में जाता है यह देखे एग पानी का यह फिल देखेए, पानी किज़ा लग τो कि इतनी बड़ी रिवर के ईसमें पराद के यह दाए Самुद्र लग लगा विल्कुल मेर इसे ध HOLT बू यह तक रर तो एसे में तो जाने का मन भी नहीं करनाथा और लोगों ने फिर जब हम court गए हैं तो लोगों ने अपने घरों के आसपास की भेजी हैं videos कि हम sir हम maim कैसे आएं रास्ते सारे बंद पड़े हैं तो हम कैसे आएं तो इसी तरीके से सब को यह situation देख करके तो court हो गए हैं अभी थोड़े दिन के लिए बंद यह देखें यह conditions देखें यह यह लोगों ने भेजे हैं यह आसपास के area के हैं देखें कैसे rescue कर रहे हैं यह यह लोकालिटी है लोकालिटी के अंदर देखो पानी भरा पड़ा है यह देखें यह लोकालिटी है यह देखें कैसे डूबे हुए इसके अंदर scooter का सब डूबे हुए और यह अब हम वापस आ रहे हैं वापस आने के बार देखें क्या है condition जब हम गए थे तो इतना पानी नहीं था और अब देखें पानी भरा पड़ा है सड़कों पर खचा खच तो आज तो फ्लड मैंने बोला पहले ही बोला फ्लड फ्लड एवरिवेर चारो तरफ बाड़ी आई हुए है इतनी जबर्दस बारिश अभी थोड़े दिन पहले इतनी गर्मी थी फिर इतनी करिश्मा है कभी धूख कभी चाव कभी सूखा कभी इला और यह देखें क्या फ्लो है यह इक नवी है यह चोटी सी नवी इसका फ्लो देखी आप जोगा है कि अब हमारी होगी है इसके बाद देखें कब और मैं आगी हूं अब घर पर बुल तरसे में भीग गई हूं और भीगने के बाद अन्दर जाके पहले में चेंज करूंगी और चेंज करने के बाद में कियोंगी चाय और यह देखें मैं फिर से लित्व ले रही हूं चाय का मजा ले रही हूं चाय का और जब मैं ओबर वाइस दे रही हूं यह देखें यह है लेटस जब मैं ओबर वाइस दे रही हूं तो बारिश इतनी तेज हो रही है तो यह रिसंटली रिसंटली मेंस वाल आज का जो मैं आप भी इंजॉई कीजिए रेनी सीजन को मज़ा लीजिए मौनसून का और मौनसून में बैट करके खाए गरम गरम पकोड़े और चाए तो गाइज मैं अपना वीडियो यहीं अंड करती हूँ अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कभी तक हो इस वर्ल को मिलती हूँ अगली वीडियो में तिल दन बाई एंड टेक केर